हां तो as he was a trader वो एक कारोबारी था वो कारोबार करता था अपना सामान वगरा बेशने के लिए जाता था कहां पे Syria यह जाता रहता था he used to he used to go to Syria for trade so he took Mohammed peace be upon with him अब है question number seven question seven क्या है what advice did the monk give to abu talib and why जब वो Syria जा रहे थे दो रहा से उनको एक मॉंक मिला एक क्रिश्चन चर्च का जो है पादरी मिला उन्होंने इनको क्या advice दिक इनको abu talib को यानि what advice advice a divice दिड फिर्च मreseद कि द्च सब्सोंने मिला एक λिजन तो आईड वी आई एक ड्र।वाइस वॉन क्यों है और अब तालिब को क्या एडवाइज दी और क्यों दी ठीक है हम लिखेंगे द द मॉंक एडवाइजड अब तालिब देखें अपने एड़ी वी एड़ी लगा यहां पर सी था क्योंकि यह नाउन था और यह वर्प है ठीक है द मॉंक एडवाइज अबु तालिब अब तालिब नॉट तो चंटिव इस जूर्नी और तेक मॉंम्मद पीस भी अपन हिम बैक टू मक्का आप हम लिखें के उसा ऐसा क्यों हो कहां लिखें के लिखें के लिखें का लिखें के लगताईज मॉंम्मद पीस भी अपन इम all the characteristics of the last prophet that the Bible talks about the monk advised Abu Talib not to continue his journey and take Muhammad back to Mecca Muhammad نے Abu Talib का advice कि आप अपनी journey को जो है आगे मत बढ़ाओ आगे मत जाओ और इस बच्चे को जो है कहां ले जाओ वापस मका के लिए ले जाओ क्योंकि उन्होंने इन में वो सारी खुबियन देखी थी जो कि एक लास्ट प्रॉफिट में उनके किताब के हिसाब से होनी चाहिए थी अब है कोश्चन नमबर सेवन एट कोश्चन नमबर एट वेन दिड मुहमद पीज भी अपन हिम विजड सीरिया एस सेकेंड टाइम इसका हम आज एक पार्ट का अंसर लिखते हैं वेन डिड मुहमद पीज भी अपन हिम विजड सीरिया एस सेकेंड टाइम कोश्चन पूरा लिखने दिए मैं लेकिन आंसर मैं आपको पहले पार्ट का ही लिख वाँगी कि ये बड़े बड़े हैं थोड़े से वाट हैपन दियर अब जो दूसरी पार वो सीरिया गए तो कब गए कब गए सीरिया वो जब वो खुद एक ट्रेडर बन गए थे ठीक है ना तो हम लिखेंगे यहां पर मुहमद पीस भी अपॉन हम विजिआख गाए वो लिए झाल लिए कि अधन विए लिए वो लिए अवी a trader and went there to sell the merchandise of Erich Widow Khatija ठीक है वो तब के जब कि वो एक ट्रेडर थे और वो वहाँ पे क्यों गये क्योंकि उन्होंने सामान बेशना था किनका एक बहुती अमीर विड़ो थी जिनका नाम था Khatija इतना आप के लिए आज काफी है